महाराष्ट्र सरकार के मंत्री नवाब मलिक जी, जो कभी मीडिया को सुर्खियों दिया करते थे, आज खुद सुर्खियों में हैं। हमारे साथ हैं कांग्रेस नेता उदित राज जी, हम इनसे जानना चाहेंगे। उदित जी, क्या मामला है और ये क्या लगता है?
मामला कुछ नहीं है, ये गुंडागर्दी का मामला है। केंद्र सरकार का गुंडागर्दी है, होना चाहिए जेल में Sameer Wankhede को। फर्जी सर्टिफिकेट पर शेड्यूल कास्ट की पोस्ट पर बैठा हुआ है और शाहरुख खान के बेटे को जबरदस्ती जेल में डाला और लोगों से पैसा इकट्ठा किया, दो दो लाख का जूता पहनता है और एलिजिबल न होते हुए भी होटल चलाता है और नाबालिग के नाम पर उनसे रजिस्ट्रेशन कराया था होटल का। तो अपराधी तो है और ईडी उसके ऊपर आना चाहिए और केवल चुनाव के लिए नंबर वन कि हिंदू मुसलमान बने रहे। दूसरी बात है कि Sameer Wankhede जो इनका एजेंट था अमित शाह जी का, वो एजेंट को उन्होंने पर्दाफाश किया, तो उस एजेंट के का बदला ले रहे हैं। ये तो एक मिनिस्टर को घसीट करके ले जाना यानी एक गुंड, एक गुंडा राज हो गया है।
ईडी जो आरोप लगा रही है, उन उसका कहना है कि अंडरवर्ल्ड से रिश्ते हैं और कई हजार करोड़ की ज़मीन हम पचपन लाख में खरीद ली गई, तो ऐसे में
बेचने वाला और देने वाला क्या है, कुछ भी हो सकता है। इसमें क्या है, इसमें क्या हो सकता है? ईडी उनको पकड़ो जो आ, उसमें अयोध्या में ये एक जमीन जो है दस गुना, बीस गुना, पचास गुना ज्यादा रेट पर खरीदी परचेज जा रही है और बीस बाईस वर्ष का पुराना मामला है। एक बहाना चाहिए। अनिल देशमुख को गिरफ्तार कर लिया, परमवीर इनका चहेता घूम रहा है, वानखड़े Sameer Wankhede घूम रहा है, ये सब छुट्टे घूम रहे हैं। और
अब बीजेपी जो दबाव बना रही है कि अब वो इस्तीफा दे नवाब मलिक, उनका बर्खास्त करे सरकार।
अब तो इस्तीफा देना ही नहीं चाहिए, बल्कि मुख्यमंत्री बनाना चाहिए फ्यूचर, उसको हीरो बनाना चाहिए। उसने बहुत अच्छा काम किया है, वो तो सम्मान के लायक है नवाब मलिक। एक एक अपराधी अधिकारी है, एक भ्रष्ट अधिकारी का उन्होंने पर्दाफाश किया था। तो मैं ये कहूंगा कि नवाब मलिक का सम्मान, उनके लिए सम्मान और बढ़ गया, लड़ना चाहिए।
आपको क्या लगता है, मतलब सरकार ये नवाब मलिक के खिलाफ साजिश है, सरकार अपने सारे?
साजिश है उसमें है ही क्या? अरे भाई, ईडी पहुंचना चाहिए था कोल में। अभी छह हजार करोड़ का घोटाला गुजरात में हुआ, एबीजी ऋषि अग्रवाल के यहाँ ईडी नहीं पहुंचती, मेहुल चौकसी के यहाँ नहीं पहुंचती, और माल्या के यहाँ ईडी नहीं पहुंचती। ईडी जहां पहुंचाना चाहिए वहां प्राइम मिनिस्टर ईडी नहीं पहुंचाते, जहां नहीं पहुंचाना चाहिए विपक्ष में पहुंचाने पहुंचा रहे हैं।
ये थे हमारे साथ उदित जी, जिनका कहना था कि सरकार ऐसे लोगों को चुन चुन कर अपना निशाना बना रही है जो सरकार पर निशाना साधते रहे हैं। कैमरामैन इमानुअल के साथ मनीष राज, APN News.